आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम लोग नेक्स्ट क्विज है वो करने वाले हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला आज का क्वेश्चन है एनालॉजी मीन्स। तो एनालॉजी का मतलब क्या होता है वो आपको यहाँ पे बताना है। तो एना एनालॉजी मीन्स होता है सादृश्यता, हिंदी मतलब इसका हो जाएगा सादृश्यता, और ये एक नाउन वर्ड है और इसका जो मतलब है या सिनोनिम्स है यहाँ पे वो है सिमिलरिटी, यानी सादृश्यता। सिमिलरिटी मीन्स भी सादृश्यता या समानता होता है। तो एनालॉजी मीन्स आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सिमिलरिटी, और एनालॉजी आपका एक नाउन शब्द है। अगला प्रश्न है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका अप्रेज। अप्रेज मीन्स क्या होता है? तो अप्रेज है ये आपका वर्ड, जो वर्ड है ये है वर्ब, ये आपको याद रखना है, ये वर्ब है और इसका हिंदी मतलब होता है मूल्यांकन करना या आकलन करना। तो असेसमेंट है, इसका मतलब क्या होता है? मूल्यांकन करना। और यहाँ पे जो एलोकेशन है उसका मतलब होता है आवंटन करना, इंडिक्ट का मतलब होता है निर्दिष्ट करना। तो राइट आंसर आपका यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन ए असेसमेंट करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एलोकेट मीन्स। तो एलोकेट मीन्स क्या होता है? तो एलोकेट मीन्स आपका होता है निर्धारित करना या आवंटन करना। और जो, जो ये वर्ड है ये वर्ब है, ये वर्ब है और इसका यहाँ पे जो आपका राइट आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा वो हो जाएगा डिस्ट्रीब्यूट करना, option C distribute. Allocation means आवंटन करना और डिस्ट्रीब्यूट मीन्स भी आवंटन करना ही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अडेज मीन्स। तो अडेज का मतलब क्या हो जाएगा? अडेज वर्ड है ये आपका नाउन है, ये जो वर्ड है आपका नाउन है और इसका जो मतलब है, हिंदी मतलब है वो है कहावत और प्रोवर्ब, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं प्रो प्रोवर्ब या वाइज सेइंग। तो ये इसका मीनिंग हो जाएगा ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न देखते हैं, synonyms ऑफ एडवर्सिटी। तो एडवर्सिटी का सिनोनिम्स आपको यहाँ पे बताना है। पहले देख लेते हैं एडवर्सिटी का हिंदी मतलब क्या होता है। तो एडवर्सिटी का हिंदी मतलब है विपत्ति और इसका जो पार्ट ऑफ स्पीच है वो क्या है, तो ये नाउन है और इसका जो राइट आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा पॉवर्टी और मिसफॉर्चून दोनों, यानी बोथ ए बी बोथ दोनों यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एफ्लुएंस मीन्स। तो एफ्लुएंस जो वर्ड है इसका मतलब क्या होता है? तो एफ्लुएंस का मतलब हिंदी मतलब जो होता है वो होता है अमीरी, और ये जो वर्ड है आपका ये नाउन है और इसका राइट आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा वेल्थ भी अमीरी होता है, अबंडेंस भी अमीरी यानी अधिकता के लिए यूज होता है। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, A B both are correct. Next question है एम्पल मीन्स। तो एम्पल का मतलब क्या होता है? तो एम्पल का हिंदी मतलब होता है आपका प्रचुर, प्रचुर मात्रा में, यानी प्रचुर। और इसका जो ये वर्ड जो है वो क्या है, नाउन है, वर्ब है या एडजेक्टिव है, तो ये आपका हो जाएगा एडजेक्टिव। तो एम्पल मीन्स क्या होता है? एम्पल मीन्स होता है यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा वाइज।
सॉरी वाइज नहीं होगा, प्लेंटीफुल होगा, यानी यहाँ पे है प्रचुर या पर्याप्त मात्रा में, तो प्लेंटीफुल का मतलब भी पर्याप्त या प्रचुर मात्रा में ही होता है, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। पॉवर्टी गरीबी होता है, वाइज माने बुद्धिमत्ता होता है, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एब्जॉल्व मीन्स, तो एब्जॉल्व का हिंदी मतलब क्या होता है? एब्जॉल्व का हिंदी मतलब होता है पाप मुक्त करना या छुटकारा पाना, और ये जो वर्ड है आपका ये है वर्ब, ये वर्ब, और राइट आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा exonerate, option A, E X O N E R A T, exonerate, इसका जो मीनिंग है वो हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एड्रेटनेस, तो एड्रेटनेस का हिंदी मतलब क्या हो जाएगा? तो इसका मतलब होता है कौशल यानी कुशलता जिसमें अधिक हो, गुणवत्ता हो, वो एड्रेटनेस के लिए वहाँ पे ये वर्ड यूज होता है। और इसका जो राइट आंसर है आपका option A, skill. Next question देखते हैं, एडल्ट्रेट, तो एंटोनिम्स बताना है एडल्ट्रेट का, तो एडल्ट्रेट का एंटोनिम्स क्या हो जाएगा? तो राइट आंसर आपका अब यहाँ पे हो जाएगा जेन्युइन, क्योंकि अनफेथफुल और लायर ये दोनों ही सिनोनिम्स की तरह यूज होते हैं एडल्ट्रेट, एडल्ट्रेट के लिए। एडल्ट्रेट का मतलब होता है मिलावट या वफादार, वफादार न रहना किसी के प्रति, तो अनफेथफुल और लायर ये दोनों ही शब्द इसके लिए सिनोनिम्स की तरह यूज होते हैं, तो इसका एंटोनिम्स आपका हो जाएगा जेन्युइन। तो नेक्स्ट क्विज में आपसे फिर मिलेंगे। Thank you.